समटाइम्स बहुत सी वैरायटी होना आपके लिए अच्छा होता है, समटाइम ये हैसल बनता है और हैंडल करने के लिए हार्ड भी। मैं आपको जज बनाऊंगा कि यहाँ कौन सा केस एप्लीकेबल होगा। मैं बस इतना जानता हूं कि एक और टाइप की इक्वेशन है जो क्वाड्रेटिक फॉर्म में रिड्यूस की जा सकती है। मैं आपको इसी के बारे में पढ़ाऊंगा। सेकेंड टाइप जो इस लेसन में हम डिस्कस करेंगे कुछ ऐसी लगती है। क्या आप बता सकते हैं कि इसमें स्पेशल क्या है? वेल, एक टर्म के न्यूमिनेटर में एक पॉलिनोमियल कॉमन है और साथ साथ दूसरे के डिनोमिनेटर में भी, जैसा कि इस एग्जाम्पल में factor two x minus one present है यहां और यहां सेम टाइम में। ओके, मैंने रिकॉग्नाइज कर लिया है ये स्पेशल है, लेकिन इससे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती। हुई क्या? मुझे अभी भी रूट्स के लिए इक्वेशन सॉल्व करनी है। उस पर काम स्टार्ट करने से पहले हम कैसे इस इक्वेशन को क्वाड्रेटिक फॉर्म में रिड्यूस करेंगे? वेल, सबसे पहले हम ये करेंगे कि हम सब्स्टिट्यूट करेंगे कॉमन पॉलिनोमियल्स, सपोज करके दूसरे वेरिएबल के इक्वल करके, जैसे कि y। Put करने से two x minus one equal to y equation के अंदर हमें मिलेगा two y plus three upon y equal to five, जो एल सी एम लेने से जब सिंप्लीफाई होगा तो आसानी से क्वाड्रेटिक फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकेगा, जैसा आप देख सकते हैं। एक बार जब स्टैंडर्ड फॉर्म आ जाए, सॉल्व करने के लिए कोई भी मेथड चूज कर सकते हैं। तो इस बार क्वाड्रेटिक फॉर्मूला यूज करते हैं। इसे स्टैंडर्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन के साथ कंपेयर करते हैं। ए की वैल्यू है टू, बी है माइनस फाइव और सी की है थ्री। अब ए बी सी को फॉर्मूला में पुट करें। माइनस फाइव यहां और यहां, टू और टू यहां और फिर थ्री यहां। नेक्स्ट स्टेप सिंप्लीफाई करना है। इक्वेशन के राइट साइड पर हमें मिलेगा पॉजिटिव फाइव और स्क्वायर रूट के अंदर twenty five minus twenty four और फोर डिनोमिनेटर में। रेडिकल को खत्म करने से हमें मिला वन। प्लस माइनस वैल्यूज को सेपरेट करके और वेरिएबल्स को आइसोलेट करें। कैंसिलेशन से फाइनली हमें y की दो वैल्यूज मिली जो हैं थ्री अपॉन टू और वन। लेकिन ये खत्म नहीं हुआ। याद करें एक्चुअली हमने क्या फाइंड करना है, ये x। तो सब्स्टिट्यूट करें y की वैल्यूज यहां वन बाय वन। वन को राइट साइड पर शिफ्ट करें, ये थ्री अपॉन टू के साथ ऐड होकर देगा फाइव अपॉन टू। आखिर में x को आइसोलेट करें इस टू को राइट साइड पर शिफ्ट करके, ये डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई होकर देगा x is equal to five upon four. अब पीछे जाएं और पुट करें y equal to one, दूसरी वैल्यू जो हमारे पास थी, और सिंपल मैथ करें। ये फाइनली देगा x equal to one. फिर सॉल्यूशन सेट बनाएं। Done and dusted.
तो नेक्स्ट टाइम आप ऐसी इक्वेशन देखें, पता होगा क्या करना है। लेकिन कुछ सिनेरियोज ऐसे हैं जो आपको हैरान कर देंगे। मेरा काम मेक श्योर करना है कि आपको मालूम हो कि क्या करना है जब आप मैथमेटिकल क्वेश्चन फेस करें। तो मैं कवर करूंगा वो दूसरे सिनेरियोज और इक्वेशंस की टाइप्स नेक्स्ट फ्यू लेसन्स में।